नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि मार्केट 13 फरवरी के दिन Nifty 50 में कहाँ पे कामकाज कर सकती है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने फ्राइडे के दिन कहाँ पे कामकाज किया। पहले तो दोस्तों हमें गैप डाउन ओपनिंग मिली। गैप डाउन ओपन होने होती कि मार्केट ने यहाँ पर ऊपर की तरफ एक पुल बैक लिया और इमीडिएटली 10 बजे तक मार्केट यहाँ 17,800 के लेवल्स तक पहुँच गई। दोस्तों इसी लेवल पर पहुँचने के बाद मार्केट ने वापस एक पुल बैक लिया। पुल बैक लेने के बाद फिर मार्केट यहाँ पर नीचे आई, यहाँ पर एक बेस बनाया और उसके बाद इसी का यहाँ पर ऊपर की तरफ एक ब्रेकआउट दिया और फिर 17,870 इसी लेवल के आसपास जैसे ही मार्केट वापस आई दोबारा से मार्केट में रिजेक्शन मिला और रिजेक्शन मिलने के बाद फिर मार्केट टुवर्ड्स 17,816 लेवल तक चली गई। अब ये पूरा अगर आप देखेंगे आपको नजर आएगा क्लियर कट मार्केट ने एक आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी यहाँ बनाया था। इसके बाद दोस्तों मार्केट में नीचे की तरफ यहाँ पर मार्केट ने एक लेवल बनाया। इसका मार्केट ने जैसे ही चैनल का ब्रेकआउट दिया डब्ल्यू पैटर्न की तरफ, ऊपर की तरफ फिर हम 17,856 की तरफ निकल गए। फिर दोस्तों मार्केट ने दोबारा इसी लेवल से एक रिजेक्शन लिया। रिजेक्शन लेने के बाद फिर मार्केट ने ऊपर की तरफ पुल बैक लिया और लास्ट में हमें जो क्लोजिंग मिली वो मिली 17,856 लेवल के आसपास। अब बात करते हैं मार्केट में मंडे को कहाँ पे कामकाज हो सकता है। इसके लिए दोस्तों हमें ग्लोबल मार्केट्स देखनी पड़ेंगी और ग्लोबल मार्केट्स में अगर हम बात करते हैं डाउ जोन्स बिल्कुल एक पॉइंट प्लस में बंद हुआ है। एनडीएक्स की बात करें तो minus seventy six point, S and P five hundred index की बात करें तो आठ प्लस पॉइंट में बंद हुआ है और अगर हम एस डी एक्स निफ्टी की बात करें तो एस डी एक्स निफ्टी भी यहाँ पे तकरीबन प्लस पॉइंट प्लस फाइव में बंद हुआ है। तो ये सभी चीज़ें मार्केट के अंदर आपको एक प्योरली फ्लैट ओपनिंग यहाँ पर ओपन करती हुई दिख रही हैं। अब अगर किसी ने by chance overnight positions naked hold की होंगी तो डेफिनेटली एक मार्केट के अंदर दोनों ही, मतलब सी में भी और पी में भी ही आपको नुकसान होगा because of the weekend decay. अब देखते हैं मार्केट में मंडे को किस लेवल्स पर आपको बाइंग करनी है, कहां पर मार्केट में आपको चीज़ें मिलने वाली हैं। तो दोस्तों यहां पर मैं Nifty 50 में कॉल की पोजीशन में तब बैठूंगा जब मुझे मार्केट एटलीस्ट seventeen thousand, seventeen thousand eight hundred and seventy five, सत्रह आठ सौ पचहत्तर के लेवल को मार्केट यहाँ पर जब क्रॉस करके निकलेगी तभी मैं यहाँ पे कॉल की एक पोजीशन में बैठ सकता हूँ।
और मेरे जो टारगेट्स रहेंगे ऊपर की तरफ वो फिर 17,900, 17,900 और दूसरा मेरा यहाँ पे Nifty 50 के अंदर 17,965, सत्रह हज़ार नौ सौ, सत्रह हज़ार नौ सौ पैंसठ, ये एक मेरा ऊपर की तरफ टारगेट रह सकता है अगर मार्केट 17,875 के ऊपर निकलती है तो। पुट की पोजीशन मैं लेना तब पसंद करूंगा जब मार्केट आपको एटलीस्ट 17,816, 17,816 इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे अगर मार्केट जाती है तो डेफिनेटली फिर मैं पुट की पोजीशन में बैठूंगा और जो टारगेट्स मेरे नीचे की तरफ होंगे वो फिर 17,775 और दूसरा मेरा जो टारगेट होगा वो नीचे की तरफ होगा seventeen thousand seven hundred seven, seventeen thousand seven hundred fifty। ये दो ही पर्टिकुलर टारगेट्स के लिए मैं यहाँ पे मार्केट में अपनी पोजीशंस बना सकता हूँ। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर मैं जो लेवल मार्क करता हूँ डेफिनेटली उसका आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.